तो एक बार फिर हाजिर हैं हम और नई रेसिपी के साथ। तो सबसे पहले हम डालेंगे मैदा, और मैदा के साथ हम डालेंगे नमक। दो टेबल स्पून मैदा लिया है और एक फोर टी स्पून लिया है नमक, और इसको जो है पानी का घोल बना लेंगे। तो घोल को हमने ध्यान रखना है, धीरे धीरे बनाना है, जिससे कि जो है मैदे के ऊपर कोई दाने ना हो और एक स्मूथ पेस्ट बन जाए। तो इसका हमने स्मूथ सा घोल बनाना है। इसको हमें ज़्यादा पतला नहीं करना चाहिए। इसको हमें इसी तरीके का घोल बनाना है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार है। उसके बाद लिया है हमने 200 ग्राम चीज़ और इसको छोटे छोटे कट में काट देंगे इस तरीके से। तो इसको इस तरीके से काट लेना है और उसके बाद जो है हम इसको भी काट लेंगे। तो ये हमने इस तरीके से छोटे छोटे पीस कर लेने हैं। उसके बाद जो है हम इसको भी एक के चार कर लेंगे। तो इस प्रकार से हम सारे को ऐसे ही काट लेंगे। तो जब हमारे सारे इस तरीके से कट जाएं, उसके बाद जो है हमने इसको इसके ऊपर डालना है। के ऊपर डाल देंगे एरोगिनो, और उसके बाद जो है इसके ऊपर फिर ऐड करेंगे एरोगिनो सिजलिंग। तो इस दोनों को हमने इनके ऊपर डाल देना है। और उसके बाद जो है हमने जो घोल बनाकर रखा हुआ था तो वो घोल ले लेंगे। तो एक एक करके हम इसमें डिप करेंगे। और उसके बाद जो है हमने जो है एक पहले पेस्ट बना लिया था कुरकुरे को, इसको हमने मिक्सी में पीस लिया था और इस तरीके से इसको हाथ से दबाकर प्रेस कर देंगे और इस तरीके से हम इसको बनाकर रेडी कर लेंगे। तो फिर हम इसी तरीके से सारे पीस को हम ऐसे इसके क्रम में लगाकर हम सबको तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने जो है सबको बना लिया है और उसके बाद जो है हम इसको कर देंगे फ्राई। तो सारे हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं।
उसके बाद जो है हमने तेल को गरम कर लिया है। तेल हमें हाई फ्लेम में गरम करना है। उसके बाद जो है हम इसको फ्राई कर देंगे। तो हमें इसको ज़्यादा देर तक नहीं फ्राई करना है, बस 30 से 40 सेकंड तक हमें इसको फ्राई करना है और उसके बाद हमें इसको निकाल देना है। तो हम इसको निकाल लेंगे 30-40 सेकंड के बाद। तो जब हमारा इस तरीके से हो जाए तो हम इसको सबको प्लेट में निकाल देंगे। तो ये हमारा स्नैक्स बनकर तैयार हो गया है। तो काफ़ी इजी और काफ़ी टेस्टी स्नैक्स है, बच्चों को भी काफ़ी पसंद आएगा। आप लोग घर पर ज़रूर ट्राई।